हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki Success में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं जीके के top 2100 plus most important question answer का Part-9 वीडियो, जिसमें हम लोग 100 क्वेश्चंस को देखेंगे। ये क्वेश्चन आपके आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, जैसे SSC, railway, PC, NDA, TET, CTET, police exams आदि के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आप इस वीडियो का PDF फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो PDF डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो देखिए, मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में ऑक्सीजन तत्व पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में अधिकांश भोजन कहाँ पचता है? तो मनुष्य के शरीर में अधिकांश भोजन छोटी आंत में पचता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिलियावाला युद्ध कब लड़ा गया था? तो चिलियावाला युद्ध जो है यह वर्ष अठारह सौ उनचास ईस्वी में लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 804, दल बदल निरोधक कानून किस संविधान संशोधन विधेयक अधिनियम से संबंधित है? तो दल बदल निरोधक कानून जो है यह बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम से संबंधित है, ठीक है। बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम 1985 से संबंधित है दल बदल निरोधक कानून। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 805, भारत के संविधान के किस अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून विषय का प्रावधान है? तो देखिए, भारतीय संविधान की 10वीं अनुसूची जो है, भारत के संविधान के 10वें अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून का विषय का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तत्काल ऊर्जा के लिए खिलाड़ी को क्या दिया जाना चाहिए? तो तत्काल ऊर्जा के लिए एक खिलाड़ी को कार्बोहाइड्रेट दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 807, मानव मस्तिष्क का वजन लगभग कितना होता है? तो मानव मस्तिष्क का वजन लगभग 1400 ग्राम का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित है? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना महालनोबिस मॉडल पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जायकवाड़ी जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो देखिए, जायकवाड़ी जल परियोजना यह किस राज्य में है? यह महाराष्ट्र में है और यह गोदावरी नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 810, कत्था बनाने हेतु किस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है? तो कत्था बनाने हेतु खैर लकड़ी की, खैर पेड़ की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा दिलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 812, विदेशी व्यापार का भुगतान, विदेशी व्यापार का भुगतान किससे संबंधित है? तो विदेशी व्यापार का भुगतान भुगतान संतुलन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखित संविधान का प्रारंभ किस देश से हुआ? तो देखिए, लिखित संविधान का प्रारंभ अमेरिका देश से हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 814, भारत ने पहला सफल परमाणु परीक्षण कब किया था? तो भारत ने पहला सफल परमाणु परीक्षण 18 मई 1974 ईस्वी में किया था। कहाँ पर? पोखरण में, राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच की सीमा रेखा है? तो मैकमोहन रेखा जो है यह भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए शिक्षक दिवस प्रत्येक वर्ष 5 सितंबर को मनाया जाता है। ठीक है, प्रत्येक वर्ष 5 सितंबर को जो है शिक्षक दिवस मनाया जाता है। और यह दिवस किसके जन्मदिन पर मनाया जाता है शिक्षक दिवस? तो शिक्षक दिवस जो है 5 सितंबर को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जन्म दिवस पर मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 817, राष्ट्रीय राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए नाबार्ड नाबार्ड की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बारासी ईस्वी में हुई थी। नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या है? तो नाबार्ड का फुल फॉर्म है National Bank for Agriculture and Rural Development. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 819, सर्वाधिक लवणता किस सागर में पाई जाती है? तो सर्वाधिक लवणता मृत सागर में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने आविष्कार किया कि पौधों में जीवन है? तो देखिए यह आविष्कार किया था जगदीश चंद्र बसु ने। ठीक है, जगदीश चंद्र भारतीय वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु ने यह आविष्कार किया कि पौधों में जीवन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 821, भारत का राष्ट्रपति होता है। तो भारत के राष्ट्रपति जो हैं ये राष्ट्र के मुखिया होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? तो भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत के रूप में किस तिथि को स्वीकार किया गया? तो वंदे मातरम को भारत का राष्ट्रीय गीत के रूप में 24 जनवरी 1950 ईस्वी को स्वीकार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 824, अल्फ्रेड नोबल ने किसका आविष्कार किया था? तो देखिए अल्फ्रेड नोबल जो कि इन्हीं के नाम पर जो है नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, तो अल्फ्रेड नोबल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीत गोविंद के रचयिता कौन है? तो गीत गोविंद के रचयिता लेखक जयदेव हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस यूनानी इतिहासकार को इतिहास का जनक कहा जाता है? तो देखिए इतिहास का जनक हेरोडोटस को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 827 है, मेगास्थनीज किसके दरबार में था? तो मेगास्थनीज जो थे ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिका के लेखक कौन है? तो इंडिका के लेखक मेगास्थनीज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 829, ब्लैक पेगोडा के नाम से प्रसिद्ध सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए ब्लैक पेगोडा के नाम से प्रसिद्ध सूर्य मंदिर कोणार्क में स्थित है, उड़ीसा राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो साधारण नमक का रासायनिक नाम सोडियम क्लोराइड है, जिसका रासायनिक सूत्र है NaCl। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूसी क्रांति का प्रमुख सूत्रधार कौन था? तो रूसी क्रांति का प्रमुख सूत्रधार व्लादिमीर लेनिन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 832, किस शब्द का अर्थ पालतू कुत्तों का वैज्ञानिक अध्ययन है? तो इसका राइट आंसर है साइनोलॉजी। देखिए साइनोलॉजी का मतलब क्या है? तो साइनोलॉजी का मतलब है पालतू कुत्तों का वैज्ञानिक अध्ययन। ठीक है, साइनोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? पालतू कुत्तों का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैन ऑफ डेस्टिनी किसे कहा जाता है? तो मैन ऑफ डेस्टिनी नेपोलियन को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयोवृद्धा स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक समाज सुधारक और नारीवादी सावित्रीबाई फुले भारत के किस राज्य से थी? तो देखिए सावित्रीबाई फुले जो थी ये महाराष्ट्र राज्य से थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 835, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का अधिक सामान्य नाम क्या है? तो देखिए ठोस कार्बन डाई ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का अधिक सामान्य नाम शुष्क बर्फ है। ठीक है, शुष्क बर्फ जो है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को जो है शुष्क बर्फ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रेपो दर और रिवर्स रेपो दर कौन निर्धारित करता है? तो देखिए भारत में रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट जो है इसे भारतीय रिजर्व बैंक निर्धारित करता है, आरबीआई। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 837, ड्यूस शब्द किस खेल से संबंधित है? तो ड्यूस शब्द लॉन टेनिस से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमेर का किला कहाँ स्थित है? तो आमेर का किला जयपुर में स्थित है, राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा संगठन कलिंग पुरस्कार प्रदान करता है? तो देखिए कलिंग पुरस्कार जो है यह यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 840, कथकली कहाँ का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? तो कथकली यह केरल राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। और कथक कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? तो कथक जो है यह उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर की राजधानी प्राचीन शहर हम्पी के खंडहर किस वर्तमान भारतीय राज्य में स्थित है? तो देखिए विजयनगर की राजधानी कहाँ थी? तो इसकी राजधानी थी हम्पी। तो हम्पी अभी वर्तमान में कहाँ स्थित है? तो यह कर्नाटक राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 843, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था? तो तड़ित चालक का आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 845, लगभग छह वर्षों तक परित्यक्त रहने के बाद सांची की खोज किस वर्ष की गई थी? तो देखिए सांची यह जो है मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। तो सांची की खोज जो है वर्ष 1818 ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची किस राज्य में स्थित है? तो सांची यह मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफ्रीका के किस अश्वेत राष्ट्र को सर्वप्रथम स्वतंत्रता मिली थी? तो इसका राइट आंसर है घाना। अफ्रीका के घाना अश्वेत राष्ट्र को सर्वप्रथम स्वतंत्रता मिली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहिनीअट्टम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो मोहिनीअट्टम यह केरल राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितार एवं तबला का आविष्कार किसे माना जाता है? तो सितार एवं तबला का आविष्कारक अमीर खुसरो को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 850, विश्व जनसंख्या दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस प्रत्येक वर्ष 11 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय लोसाने में स्थित है, स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 852, विद्युत धारा का मापन किसे किया जाता है? तो देखिए विद्युत धारा का मापन जो है ए मीटर नामक यंत्र से किया जाता है। और विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? तो इसका एसआई मात्रक होता है एम्पियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में उच्च शिक्षा के सुधार हेतु विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए यूजीसी की स्थापना जो है यूनियन ग्रांट कमीशन की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 855, एक बाइट में कितने बीट होते हैं? तो एक बाइट में 8 बीट होते हैं। अगला प्रश्न है, सरदार पटेल स्टेडियम जिसे मोटेरा स्टेडियम भी कहते हैं, कहाँ स्थित है? तो देखिए सरदार पटेल स्टेडियम जिसे मोटेरा स्टेडियम भी कहते हैं, यह गुजरात के अहमदाबाद जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक के लेखक हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हैं। ठीक है, एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक किसने लिखी है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस पुस्तक को लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 858, रानी दुर्गावती ने मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में शासन किया? तो रानी दुर्गावती ने मध्य प्रदेश के गोंडवाना क्षेत्र में शासन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 859, राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा जारी किया जाता है? तो देखिए राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जो है यह अनुच्छेद 123 के तहत जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है? तो सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी का नाम है धूपगढ़। ठीक है, सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है धूपगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो माउंट एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली प्रथम महिला जुंको ताबेई थी, जुंको ताबेई। ठीक है, ये जो थी जुंको ताबेई ये जापान के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 862, फेदोमीटर का उपयोग किसे नापने में किया जाता है? तो फेदोमीटर का उपयोग समुद्र की गहराई को नापने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सांख्यिकी संस्थान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो भारतीय सांख्यिकी संस्थान का मुख्यालय कोलकाता में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रक्त समूह का व्यक्ति सार्वभौमिक प्रदाता हो सकता है? यानी किस रक्त का समूह, किस रक्त समूह का व्यक्ति जो है आ, किसी को भी रक्त दे सकता है? यूनिवर्सल डोनर कौन सा रक्त समूह है? तो वह है रक्त समूह वो। ठीक है, रक्त समूह यानी ब्लड ग्रुप वो वाला जो है व्यक्ति, या इसे यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। ठीक है, या किसी भी ब्लड ग्रुप दूसरे ब्लड ग्रुप वाले व्यक्ति को रक्त दे सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 865, डायलिसिस का प्रयोग किया जाता है। तो डायलिसिस का प्रयोग गुर्दे यानी किडनी का कार्य करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 866, कैल्शियम, कैल्शियम मैग्नीशियम सिलिकेट को आमतौर पर आ, किस रूप में जाना जाता है? तो देखिए कैल्शियम मैग्नीशियम सिलिकेट को आमतौर पर एस्बेस्टस के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहनामा का लेखक कौन था? तो शाहनामा जो है ये इसे लिखा है फिरदौसी ने, ठीक है, शाहनामा के लेखक फिरदौसी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर six hundred eight hundred sixty eight, दूध के घनत्व को किसके द्वारा नापा जाता है? तो दूध के घनत्व को लैक्टोमीटर से मापा जाता है, लैक्टोमीटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 869, माइक्रोस्कोप का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके अध्ययन करने में किया जाता है? तो माइक्रोस्कोप का प्रयोग सूक्ष्म एवं पास की वस्तुएं को के अध्ययन करने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स किरणों की खोज किसने की थी? तो एक्स किरणों की खोज रोएंटजन ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेलूर मठ कहाँ स्थित है? तो बेलूर मठ पश्चिम बंगाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 872, मैत्री एक्सप्रेस रेल सेवा का संबंध किससे है? तो मैत्री एक्सप्रेस रेल सेवा जो है यह भारत और बांग्लादेश के बीच चलती है, ठीक है, यानी मैत्री एक्सप्रेस रेल सेवा का संबंध भारत एवं बांग्लादेश से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑडी किस देश की कार बनाने वाली कंपनी है? तो ऑडी जो है यह जर्मनी की कार बनाने वाली कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 874, पुस्तक इग्नाइटेड माइंड्स के लेखक कौन है? तो पुस्तक इग्नाइटेड माइंड्स के लेखक हैं हमारे पूर्व राष्ट्रपति doctor APJ Abdul Kalam. Next question है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कारों की संख्या कुल कितनी है? तो देखिए कुल जो है संस्कारों की संख्या, संस्कारों की कुल संख्या 16 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 877, गुरु नानक ने अपना उत्तराधिकारी किसे नियुक्त किया था? तो गुरु नानक ने अपना उत्तराधिकारी जो है गुरु अंगद को नियुक्त किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुसरो किस मुगल बादशाह का पुत्र था? तो खुसरो जो था यह जहांगीर का पुत्र था, ठीक है, जहांगीर का पुत्र था खुसरो। खुसरो का बाद में खुसरो का नाम जो है शाहजहां जो था, शाहजहां का ही ये नाम था खुसरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा मुगल बादशाह रंगीला के नाम से जाना जाता है? तो रंगीला के नाम से मोहम्मद शाह जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 880, प्रोटीन बनाने के लिए कितने प्रकार के एमिनो अम्ल आवश्यक होते हैं? तो प्रोटीन बनाने के लिए जो है कुल 20 प्रकार के एमिनो अम्ल आवश्यक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 881, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पृथ्वी दिवस प्रत्येक वर्ष 22 अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ स्थित है? तो ग्रेट बैरियर रीफ जो है यह प्रशांत महासागर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 883, जीन परिवर्तन किसमें होता है? तो जीन परिवर्तन डीएनए में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार्ल्स वुड का आदेश किससे संबंधित था? तो चार्ल्स वुड का आदेश शिक्षा से संबंधित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? तो मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या 46 होती है, यानी जो है मानव शरीर में तेईस जोड़े क्रोमोसोम होते हैं, टोटल 46 क्रोमोसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 886, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 ईस्वी को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली चलो जय हिंद तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा किसका नारा था? तो ये नारे जो है दिल्ली चलो जय हिंद तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये नारे नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 888, sir Thomas Roe England के किंग जेम्स प्रथम के आधिकारिक राजदूत के रूप में किस मुगल सम्राट के दरबार में आया था? तो सर थॉमस रो जो था, जो कि इंग्लैंड के किंग जेम्स प्रथम के आधिकारिक राजदूत के रूप में भारत आया था, तो यह मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 889, महात्मा गांधी किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? तो महात्मा गांधी अपना राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले को मानते थे। गोपाल कृष्ण गोखले के आध्यात्मिक एवं राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले के आध्यात्मिक एवं राजनीतिक गुरु एम जी रानाडे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम महात्मा किसने कहा था? तो महात्मा गांधी को सर्वप्रथम महात्मा रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 892, नासा का मुख्यालय कहाँ है? तो देखिए नासा का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी है। ठीक है, नासा जो है यह अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है, तो इसका मुख्यालय, नासा का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीनन स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो कीनन स्टेडियम जो है यह क्रिकेट स्टेडियम है, यह झारखंड के जमशेदपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले किस देश ने समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता दी थी? तो सबसे पहले डेनमार्क देश ने समलैंगिक विवाह को कानूनी कानूनी मान्यता दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा पर उतरने वाले प्रथम प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो चंद्रमा पर उतरने वाले प्रथम अंतरिक्ष यात्री नील आर्मस्ट्रांग थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 896, प्रसिद्ध देशभक्ति गीत सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा के रचयिता कौन है? तो सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा जो कि प्रसिद्ध देशभक्ति गीत है, इसके रचयिता मोहम्मद इकबाल हैं। ठीक है, प्रसिद्ध देशभक्ति गीत सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा के रचयिता कौन है? मोहम्मद इकबाल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एजरा कप किस खेल से संबंधित है? तो एजरा कप पोलो खेल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खो खो खेल में कितने खिलाड़ी एक टीम में होते हैं? तो खो खो खेल में एक टीम में कुल 9 खिलाड़ी होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 899, म्यांमार की राजधानी कहाँ स्थित है? तो देखिए म्यांमार की राजधानी नए पेताव में स्थित है। ठीक है, म्यांमार की राजधानी कहाँ है? नए पेताव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर मूलतः एक ही विशाल भूखंड था जिसे कहते हैं। तो देखिए पृथ्वी पर मूलतः एक ही विशाल भूखंड था जिसे पैंजिया कहते हैं। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, बृहस्पति ग्रह के चंद्रमाओं की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो बृहस्पति ग्रह के चंद्रमाओं की खोज यानी इसके बृहस्पति ग्रह के उपग्रहों की खोज गैलीलियो गैलीली ने की थी।